और देश की व्यवस्था किसी एक की बपौती नहीं हो सकती, उसमें देश के सभी नागरिकों की भागीदारी बहुत ज़रूरी है। जाति पाति का जो एक जहर चल रहा देश में, मानव को
नमस्कार, मैं श्रवण कुमार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और हमारे साथ इस समय बातचीत करने के लिए सुप्रीमकोर्ट के सीनियर एडवोकेट बलराज मलिक जी।
क्यों?
सर, जिस तरह से आज एक नया फैसला आया है, जो एस सी एस टी का जो रिजर्वेशन था, जो आरक्षण था, उसको सब कैटेगरी में बांटने की बात की जा रही है, आप इस पर क्या सोचते हैं?
देखिए, मैं निजी तौर पे ये सोचता हूँ, रिजर्वेशन का मकसद ही एक था, जो लोग सामाजिक तौर से पिछड़े हुए हैं उन लोगों को भागीदारी में, देश की व्यवस्था में भागीदारी के लिए कैसे सामने लाया जाए या देश की व्यवस्था में भागीदारी सबकी कैसे हो पाए, जो डिसएडवांटेज उसमें रहे माहौल में, तो उन लोगों को भी साथ में लाया जाए, क्योंकि देश चलता है देश की व्यवस्था से और देश की व्यवस्था किसी एक की बपौती नहीं हो सकती, उसमें देश के सभी नागरिकों की भागीदारी बहुत ज़रूरी है। जैसे घर में हर आदमी की भागीदारी ज़रूरी है, इसलिए इस देश में जो जाति पाति का जो एक जहर चल रहा देश में, मानव को मानव से समान असमान समझा गया, ये कितने लंबा चला इस देश में, ये अपने आप में आश्चर्यचकित करने वाली बात है। कोई ना कोई फोर्सेज ज़रूर रही हैं जो इसको बनाए रखने में जिनका इंटरेस्ट था, जबकि मानवता में मानव मानव को अलग करने में कोई इंटरेस्ट नहीं, ना अस्तित्व में ऐसा कोई जुगाड़ है। अस्तित्व में पूरी मानव जाति एक है। मैं तो पूरी मानव जाति की बात करूं, भारत की तो छोड़ दो आप, पूरे 800 करोड़ लोग, सॉफ्टवेयर सबका एक जैसा है, हार्डवेयर डिफरेंट हो सकता है, शकल सूरत ज्योग्राफी के हिसाब से बदलती रहती है। आप और हम भी यूरोप में जाके बस जाएं या कि अफ्रीका में चले जाएं, एक दो पीढ़ी के बाद ऐसा ही सारा माहौल हो जाएगा, शकल सूरत पे उसका असर पड़ता है।
लेकिन मेरा क्वेश्चन ये रहेगा जो सर, जिस तरह से सुप्रीमकोर्ट के सात जजों का जो पीठ बैठा था उसमें सिक्स और वन से बहुमत प्राप्त हुआ है, क्या लग रहा है आपको जिस तरह से रिजर्वेशन पे इस तरह से फैसले आ रहे हैं, बिना जातीय जनगणना का आप कैसे किसको कहाँ रखेंगे?
हाँ हाँ हम्म, हम्म, हाँ।
किस
नहीं नहीं, वो ये ये बिल्कुल सही है, जातीय जनगणना तुरंत होनी चाहिए, क्योंकि जब मसला ही रिजर्वेशन का जाति पे आधारित है तो रिजर्वेशन ये
रिप्रेजेंटेशन किस जाति का कितना है, इसको लेकर सुप्रीमकोर्ट कैसे फैसला दे सकती है बिना जाति जनगणना का?
यस यस नहीं हाँ, ये क्या है, ये लोग पुराने आंकड़ों के आधार पे अपना काम चला रहे हैं, जो कि गलत है। अब सुप्रीमकोर्ट उसी मामले में आगे आना पड़ेगा उसको, इस अगर ये मामला किया है, जो जो जातीय जनगणना का है, जो बिहार वाला मामला है जिस पे स्टे किया हुआ है, और सुप्रीमकोर्ट भी उसमें कोई पॉजिटिव नज़र नहीं आ रहा है, तो अब ये मामला पूरे देश के सामने इन बातों का आएगा और जातीय जनगणना बहुत ज़रूरी है। अब तो लोकसभा में भी आपने देखा होगा, PARLIAMENT में क्लियर कट ये बात हो रही है, अपोजिशन के लोग बोल रहे हैं जातीय जनगणना होके रहेगी। क्यों होके रहेगी? बिल्कुल, वरना तो गणना तो सिर्फ लोगों की होनी चाहिए थी, पर जातीय जनगणना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अभी भी लोगों में से जो दिमाग में से खुरापात नहीं निकली है ना, कोई जाति बड़ी कोई छोटी, कोई ए, सिर्फ जन्म के आधार पे एक दूसरे को छोटा बड़ा समझना, ये बीमारी जो है ना, साइकोलॉजिकल बीमारी अभी इस देश में व्यापक है, जिसको हमें ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है।
लेकिन जिस तरह से संसद भवन में जाति जनगणना को लेकर मुद्दे तेजी से उठ रहे हैं, उसको लेकर क्या लग रहा है कि सुप्रीमकोर्ट ने ये फैसला इसलिए दिया गया है कि जो एस सी एस टी के लोग हैं, आप जानते हैं इस देश में एक बहुत बड़ा तबका है S C S T O B C का लो, जो लोग हैं, अल्पसंख्यक जो लोग हैं, जिनके साथ बहुत बड़ी जाति हुई है, उनको देश के संसाधनों में वंचित रखा गया है।
हाँ, पूरा समाज, एस सी एस टी का पूरा समाज, अब एस सी एस टी में भी बहुत सारी डिफरेंट डिफरेंट जातियां हैं, अंदर ही काफ़ी डिमांड भी है उस तरह के केसेस जो लोग आए हैं सामने कोर्ट के सामने, तो वो भी ये मांग कर रहे हैं कि भाई हमारा रिप्रेजेंटेशन, हमारे ऐसी समाज में भी कुछ जातियां ऐसी हैं जिनका रिप्रेजेंटेशन थोड़ा सा ठीक हुआ है, बाकी का अभी बहुत कम है। तो उसी बात पे ध्यान रखते हुए सुप्रीमकोर्ट ने कहा कि समानता का जो अधिकार है इसको पूरे एक ग्रुप की तरह जो कॉन्स्टिट्यूशन ने रिजर्वेशन दी थी एससी के लिए दी थी, जातियों के लिए नहीं दी थी। जो भी एससी समाज आता है, शेड्यूल कास्ट में जितने भी जातियां शामिल हैं, तो अब आके उन्होंने कहा नहीं, इसके साथ साथ एक तरह का विकास, सामाजिक विकास सबका जरूरी है, इसलिए हर तबके का भागीदारी हो और समाज एक होमोजीनियस तरीके से, मतलब बराबर की तरह से आगे बढ़े और भागीदारी कर पाए, इसलिए पूरे एससी समाज को भी कुल मिला के खुद आगे आके इसका स्वागत करना चाहिए।
क्या लग रहा है ये संवैधानिक फैसला है जो सुप्रीमकोर्ट ने सुनाया है? जिस तरह से बाबा साहब ने S C S T O B C को आरक्षण की सुविधा दी थी, लेकिन आज जिस तरह से उसमें भी डिवाइड किया जा रहा है, क्या ये संवैधानिक है?
हाँ, मैं इसको एक और कह सकता हूँ, हो सकता है इसको कोई पॉलिटिकल एडवांटेज लेने के लिए इस फैसले को उस एंगल से देखता हो, मगर एज ए ह्यूमैनिटी के आधार पर देखा जाए तो चाहे इसके पीछे कुछ ऐसी ताकतें भी हो सकती हैं, ऐसा मोटिवे मोटिवेशन भी हो सकता है, ऐसा मोटिव भी हो सकता है कि भाई नीचे ऐसी राष्ट्रीय समाज को बांटने की कोशिश हो। मगर मैं इसका पॉजिटिव पहलू देखूंगा कि पॉजिटिव पहलू देखने का मतलब ये है कि टोटल मिला के एससी समाज से भरपूर लोग जातीय जनगणना के आधार पर जाएं और न केवल नौकरी लगें, प्रमोशन में भी रिजर्वेशन होनी ज़रूरी है, क्योंकि प्रमोशन के अंदर भी एस सी एस टी समाज के या ओबीसी समाज के लोगों के साथ भेदभाव करके उनको जानबूझ के प्रमोशन से रोका जाता है। और यहाँ तक भी मुझे पता चला इवन यहाँ तक भी है कि एस सी एस टी समाज के लोगों को भी उनकी एज ज़्यादा रिलैक्सेशन है और उस एज के बहाने से उनको हाईएस्ट पोस्ट पे जाने का भी वो एक तरह से उसको बाधा के रूप में यूज करता है सिस्टम जानबूझ के। एक तो अगर समय पे उसमें रिजर्वेशन हो तो पक्का अपने आप जाएँगे, अगर उसमें रिजर्वेशन नहीं है तो क्या हो रहा है, जो आदमी योग्य भी हैं और कोई आदमी ये नहीं है कि जाति के आधार पर कोई एक योग्य है दूसरा योग्य नहीं है, नॉनसेंस है, ये बकवास है। इस देश का के पूरी दुनिया का एक एक बच्चा योग्य है और एक एक बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिले तो हर बच्चा इस दुनिया में भागीदारी करके ही जाना चाहता है। मैं तो ये और कह रहा हूँ, मानव जाति का एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जो काम ना करना चाहता हो और जो मांग के खाना चाहता हो, एक भी नहीं है पूरी मानव जाति के उसमें। इसको फर्क करने वाला क्या है, हमारी मानसिकता और उस तरह की एजुकेशन, उस तरह की कथा कहानियाँ जो अभी भी मानसिक विकलांग बनाए हुए हैं हमारे देश को। अदरवाइज तो पिचहत्तर अस्सी साल में तो हमें ये इन चीज़ों का पचड़े में सुप्रीमकोर्ट को ना बढ़ने की जरूरत थी ना बाढ़ने की जरूरत थी। अगर सही तरीके से काम होता इस देश को हर आदमी की इज्जत के साथ, और ये ध्यान रखा जाता ये 140 करोड़ के परिवार का हिस्सा है और इनमें से सबको मौका और सबकी भागीदारी सुनिश्चित करें और उसमें कहीं गड़बड़ ना हो, इसलिए फिर झगड़े किस बात के हों।
इसी को लेकर काफ़ी चर्चा है लोगों में, जिस तरह से आ, सुप्रीमकोर्ट का जो फैसला आया है बिना जाति जनगणना का सम रिजर्वेशन देने का, इसी को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है कि जिस तरह से बिना आंकड़ा लाए आप अगर किसी को रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं, ऐसे जिस तरह से लोकसभा चुनाव में जिस तरह से जो चुनाव चल रहा था उस समय जो मेन स्ट्रीम मीडिया थी वो 400 पार के नारे लगा रही थी, चला रही थी, बिना आंकड़ा का सेम प्रोसेस देखा जा रहा है, सुप्रीमकोर्ट में भी वही हो रहा है।
हम्म, हाँ, अब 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 इसलिए देश के लोगों को, और मैं तो कहूँगा खासतौर पर एससी और एसटी समाज के लोगों को भी, और ओबीसी की रिजर्वेशन वाले मामले में जो बिहार में पैंसठ परसेंट है, पैंसठ भी कम है, पूरा होना चाहिए जितना भी है टोटल। ये कोई मर्सी नहीं है, कोई भीख नहीं है, जितना उसके आधार पर होना चाहिए। इस देश में संख्या के आधार पे एक बार पूरा ख़त्म करना पड़ेगा, इससे उसमें भागीदारी सबकी सुनिश्चित हो। जब देश ये लाइन पे अपने आप आ जाता, जब तक डिस्क्रिमिनेशन चलता रहेगा, इस तरह के मुद्दे इस देश में हावी होते रहेंगे। और हमें इसको भी उसी तरह देखना चाहिए जैसे 400 पार 400 पार कर रहे थे, और जितने सोशल एक्टिविस्ट लोग थे, मैं भी थोड़ा बहुत हमारा भी उसमें ये योगदान था कि नहीं, इलेक्शन पार्टियाँ नहीं कंटेस्ट कर रही इस बार, इलेक्शन देश के लोग कंटेस्ट कर रहे हैं, और देश के लोगों ने दिखाया। और जो रिजल्ट आया उसमें भी चोरी चकारी हुई, जो अभी भी एडीआर की रिपोर्ट और दूसरे लोगों की संस्थाओं की रिपोर्ट आ रही है कि कितनी जगह वोट बढ़ाई गई। सुप्रीमकोर्ट ने सुओ मोटो एक्शन उस पर नहीं लिया, बल्कि सुप्रीमकोर्ट ने ईवीएम के मामले को भी रिव्यू में डिसमिस कर दिया। तो ये चीज़ें देश की निगाह में है, देश निगाह बनाए हुए हैं सुप्रीमकोर्ट पे भी, और सुप्रीमकोर्ट की भी सारी बातें एकदम ऐसा कि गॉड का संदेश कोई आ गया, कतई मानने की ज़रूरत नहीं। लोगों को इन बिटवीन सा लाइन जाके भी इनको चेक करना है कि इसके क्या क्या मकसद हैं और क्या मकसद हो सकते हैं, क्या रिजल्ट हो सकते हैं। मगर बीइंग पॉजिटिव, हमें फिर भी इसमें भी पॉजिटिव में जाते हुए अब इस बात पर भी जोर देना चाहिए कि अब ये जो बाइफर्केशन किया तो अब इस देश में वोट की जनगणना, जनसंख्या की जनगणना जाति के आधार पर बहुत ज़रूरी है, बहुत जल्द होके रहेगी, कोई रोक नहीं पाएगा। सुप्रीमकोर्ट भी अब उसको रोक नहीं पाएगी क्योंकि देश की आवाज़ बन चुकी है अब ये बात।
इसके पीछे किसका हाथ हो सकता है जिस तरह से इतने बड़े बड़े फैसले आ रहे हैं बिना आंकड़े के आधार पे?
देखिए देखिए, हमेशा कोई भी फैसला होता है, सुप्रीमकोर्ट में पार्टी सरकार तो होती है हमेशा, और सरकार में जो उस वक्त जिस मानसिकता के लोग बैठे होते हैं, जिस तरह की पॉलिटिकल पार्टी उनका विचार है, वो ज़रूर कोशिश करते हैं अपने वकीलों के ज़रिए। हाँ के हालांकि सरकार का वकील कोई एक विचारधारा का नहीं हो सकता। सरकार के जो एडवोकेट होते हैं, एडवोकेट जनरल, सॉलिसिटर जनरल, वो संविधान के वकील होते हैं, वो सरकारों के वकील नहीं होते। सॉलिसिटर जनरल ऑफ INDIA होता है, सॉलिसिटर जनरल ऑफ गवर्नमेंट नहीं होता, उसका नाम ही है attorney general of India, not attorney general of government of India.
देश की जनता किस पे विश्वास करे?
तो इसका मतलब देश का है, और देश किस की वजह से है, देश का संविधान, संविधान देश का, देश संविधान के लिए।
लेकिन जिस तरह से फैसले आ रहे हैं तो इसमें तो संविधान का कोई महत्व ही नहीं दिख रहा है। जिस तरह से S C S T O B C और जो ये एस सी एस टी पाया है, इसमें कहाँ संविधान का तो कोई रोल ही नहीं है।
देखो, संविधान का इसमें रोल ये है, जब ये मामला बाइफर्केशन का आया तो ये देखा कि ये संविधान के मुताबिक है या नहीं है। तो संविधान में ये देखा कि भाई एस सी एस टी को एक ग्रुप के तौर पे माना गया है, न कि जातियों के तौर पे। तो इन्होंने उसमें वो देखे, पर इसमें कोई दो राय नहीं। सुप्रीमकोर्ट की ड्यूटी है रियलिटी देश की देखने की, इसमें कोई दो राय नहीं है। और संविधान के दायरे में रह के, क्योंकि संविधान के दायरे में सबसे ज़्यादा जो उसको फैसला करना होगा सुप्रीमकोर्ट ने, उसका है वी द पीपल. अब we the people of S C S T अगर मान लें थोड़ी देर के लिए, हमें न्याय चाहिए, सामाजिक न्याय। वो सामाजिक न्याय अंदर भी है, वो घर के अंदर भी है, समाज में भी है, गली में भी, मोहल्ले में भी, पूरे देश में भी है, दो संप्रदाय के बीच में भी है, एक ही जाति के अंदर भी है सामाजिक न्याय। तो सामाजिक न्याय तो क्या है, एक ही जाति में भी बहुत दिनों तक चलता रहा ये, कौन सा गोत्र अच्छा है एक ही जाति में, कौन से गोत्र वाले अच्छे हैं, इस तरह के जो मिसकंसेप्शन देश में चल रहे थे वो धीरे धीरे काफ़ी टूटे हैं। और आने वाले समय में ये भी, और क्योंकि ये जोर इसलिए आंकड़े देखे इन लोगों ने कुछ कि भाई ओबीसी में भी कुछ लोग ऐसे हैं वो ज़्यादा इसलिए क्रीमी लेयर ले आए वहाँ पर कि भाई बार बार उन्हीं के बच्चे बन जाते हैं, तो इससे समाज का क्या भला होगा। खाली रिप्रेजेंटेशन ठीक है एक समाज को दिया जाए, मगर समाज के पूरे अंग को, यानी जितने लोग उस समाज को बनाते हैं ऐसी समाज को, सब लोगों की एक तरह से भागीदारी हो, जब गिनती में उन लोगों का नाम आता है। परंतु अब ये आंकड़े पुराने हैं, सुप्रीमकोर्ट में इसमें सजेशन देना चाहिए था कि इस तरह के फैसले को और अच्छी तरह लागू करने के लिए इस देश में जनगणना बहुत ज़रूरी है। ये सजेशन खाली दे सकते थे, सजेशन देने से ही PARLIAMENT और सरकार मजबूर होती।
तब तक जाति जनगणना नहीं होती तब तक आप कैसे जान सकते हैं कि किस जात के लोग हैं जो अभी भी संसाधनों से दूर हैं, अभी भी रिजर्वेशन और तमाम संसाधनों से दूर हैं।
हाँ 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 हाला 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 हालांकि सुप्रीमकोर्ट के फैसले ऐसे ही हैं, इसमें रिजर्वेशन जब जिन लोगों की कैंसिल की, हमेशा इस तरह के बहाने या इस तरह के बातें लिखी गई, दलीलें दी गई सुप्रीमकोर्ट की तरफ से कि इसके कोई आंकड़े नहीं हैं, इसका कोई सर्वे नहीं है, इसका कोई कमीशन नहीं बनाया है, इसका ये नहीं किया, उसका वो नहीं किया। तो we have to see the complete judgement, उसमें अंदर क्या है, कितना क्या रहस्य है या एक ट्रांसपेरेंट है। मगर इसमें सबसे ज़्यादा इसलिए लगा क्योंकि जस्टिस गवई एक मैं बहुत अच्छा और बोल्ड जज मानता हूँ उनको और न्याय के करीब मानता हूँ कि भाई वो चीज़ों को थोड़ा प्रैक्टिकल रूप से करने की हिम्मत और मादा रखते हैं। उन्होंने भी इन छः लोग जो हैं वो ऐसी समाज से ही आते हैं, जस्टिस गवई, और बड़ी अच्छी रेपुटेशन और हाई एस्टीम है, उनका आदर करते हैं सभी वकील एडवोकेट्स। कुछ भले ही कुछ ऐसे लोग हों जिनके अंदर कोई जातिवाद या कुछ संप्रदायवाद ज़्यादा हो उनको छोड़ के, मगर across the S C B A सब मेंबर उस शख्स का इज्जत और मान सम्मान रखते हैं, उनकी जगह है दिमाग में एक कि भाई वो सोच समझ के इतना आंख मीच के ऐसा किसी के पीछे लगू नहीं बनेगा। तो उन्होंने भी इसमें समर्थन दिया है, छह जजेस के साथ वो गए हैं। अब उनकी जजमेंट में उन्होंने क्या लिखा है वो पढ़ने की जरूरत नहीं।
लेकिन एक लास्ट क्वेश्चन आपसे मेरा रहेगा सर कि जिस तरह से एस सी एस टी का जो सब कैटेगरी में बांटने की कोशिश की जा रही है, तो सब कैटेगरी में तो बढ़ता ही होगा।
हाँ हाँ, सब सब कैटेगरी में।
हाँ, जो एस सी एस टी के अंदर जो जातियां आती हैं तो वो तो सब लाभ उसका लेती है ना, जो जो आरक्षण है
हम्म। इसमें क्या है, आरक्षण तो एससी के नाम पे सबको मिलता है।
सबको मिलता है।
अब क्या है, उसमें लोगों को कहना यह है कि एससी समाज में भी कुछ समाज ऐसे हैं जो आगे हैं दूसरों से, और दूसरों को भी जो उनके साथ बढ़ना था वो नहीं बढ़ पाए। दैट्स द रीजन, इस वजह से ऐसा।
चलिए, शुक्रिया सर हमसे बातचीत करने।
जी, थैंक यू, थैंक यू.
तो तमाम मुद्दों पे सर से बात हुई, जिस तरह से सुप्रीमकोर्ट ने एक फैसला सुनाया है कि एससी और एसटी में जो जातियां पीछे छूट गई हैं उनको भी मुख्य धारा से जोड़ने के लिए, तो ये कहीं ना कहीं जाति जनगणना करा।